पिछले कुछ दिनों से बॉलीवुड के दबंग खान यानी salman khan गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई के द्वारा दी गई जान से मारने की धमकी की वजह से चैन की नींद नहीं सो पा रहे हैं। जहां उनकी रातों की नींद उड़ी हुई है, वहीं दिन भर उनका अपनी सुरक्षा की चिंता में बीत रहा है। salman khan को एक नई बुलेट प्रूफ कार में सवार देखा गया है। अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि यह bulletproof car Toyota Land Cruiser, जिसकी कीमत डेढ़ करोड़ बताई जा रही है, सलमान ने गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई की धमकी से डरकर ली है। गौरतलब है कि salman khan अभी गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई की जान से मारने की धमकी के प्रभाव में है और अपनी सुरक्षा में कोई सतर्कता नहीं छोड़ना चाहते। उनके द्वारा प्रशासन से अपनी आत्मरक्षा के लिए अपने पास एक बंदूक रखने के लिए लाइसेंस की मांग भी की गई थी, जो कि अब प्रशासन के द्वारा मंजूर कर ली गई है। बंदूक के लाइसेंस के आवेदन को भी गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई की धमकी के असर के रूप में देखा गया था। गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई के द्वारा salman khan को जान से मारने की धमकी दी गई है। उसी लॉरेंस बिश्नोई के शूटरों ने अभी कुछ दिन पूर्व ही पंजाब के लोकप्रिय गायक सिद्धू मूसेवाला की गोलियों से भूनकर हत्या भी की थी। इस हत्याकांड में गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई के साथ ही उसके कनाडा बेस्ड गैंगस्टर साथी गोल्डी बराड़ का भी नाम आया था। इस हत्याकांड की जिम्मेदारी गोल्डी बराड़ के द्वारा ली गई थी। गौरतलब है कि लॉरेंस बिश्नोई अभी दिल्ली के तिहाड़ जेल में बंद है।